Hello everyone, welcome to my brijrajkitchen. तो आज मेरे किचन में बनने जा रहा है कच्चे पपीते का पक्का हलवा। जी हाँ, तो यहाँ पर मैंने 500 ग्राम कच्चा पपीता ले लिया है, जिसको मैंने धुलकर पोंछ कर ले लिया है। तो सबसे पहले इसके डंठल को हमें अलग करना है। ये जा डंठल अलग हुआ। अब पपीते को हमें छीलना है, इसको छील लेते हैं। इसके ग्रीन वाले छिलके को अच्छे से हमें निकाल लेना है, थोड़ा भी भाग इसमें ग्रीन वाला पार्ट पपीते में ना बचे। अच्छे से इसको साफ़ कर लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके मैंने सारे छिलकों को निकाल दिया है और इस तरह से पपीता छिल चुका है। अब इसको हम काट लेते हैं ताकि हमें ग्रेट करना है, ग्रेट करने में आराम पड़ेगा। इसको दो भागों में बांटते हैं पहले। ये देखिए, इतनी बड़े से पपीता में एक छोटू सा बिया निकला है। चलिए कोई बात नहीं, इसको भी अब दो भागों में काट लेते हैं। इसको भी हम काटते हैं। थोड़ा पपीता सख्त है, थोड़ा काटने में थोड़ा दिक्कत हो रहा है, बट उतना चलता है। इसको भी हम थोड़ा सा काट लेते हैं। चलिए, इस तरह से मैंने पांच पीसेस कर दिए हैं कच्चे पपीते का। अब इसके बीच वाले भाग को थोड़ा साफ़ कर लेते हैं, खुरच लेते हैं, मतलब चम्मच की सहायता से जो कड़वाहट अगर हो तो निकल जाए। हालांकि इसमें बीज नहीं है इसलिए कुछ कचरा निकला भी नहीं है, एकदम बढ़िया पपीता है। तो इसको हम बारीक वाले ग्रेटर से ग्रेट कर लेंगे पपीते को। इस तरह से ग्रेट कर लेते हैं, आसानी से ग्रेट हो जाता है। तो ये देखिए हमारा पपीता ग्रेट हो गया। इसी तरह से बचे हुए पपीतों को भी हम एक एक करके सारे पपीतों को ग्रेट कर लेना है। तो ये देखिए सारे पपीते मेरे ग्रेट हो चुके हैं, कद्दूकस यानी कि हो चुके हैं। कढ़ाई रख दिया था मैंने गर्म होने के लिए, जिसमें हम डालेंगे आधा बड़े चम्मच से आधा चम्मच घी। घी को मेल्ट होने देते हैं। हाई फ्लेम रखेंगे अभी। घी हमारा गर्म हो चुका है। अब यहाँ हम कद्दूकस किया हुआ पपीता डालेंगे, यानी कि ग्रेट किया हुआ पपीते को डाल देते हैं। थोड़ा थोड़ा करके मैंने सारे पपीते को इसमें डाल दिया। अभी मैंने फ्लेम हाई रखा है गैस का, हाई फ्लेम पर मैं इसे मिक्स कर रही हूँ। और इस पपीते को हमें थोड़ा सॉफ्ट होने तक पकाना है, जब तक कि नरम ना हो जाए, हल्का सा भुन ना जाए। तो हाई फ्लेम पे मैंने इसे छोड़ दिया और ढक्कन भी मैंने लगा दिया। इसे तीन मिनट के लिए छोड़ दे रही हूँ ताकि हमारा पपीता अच्छे से भुन जाए। तीन मिनट हो चुके हैं। थोड़ी चलिए एक बार चला लेते हैं, इसको मिक्स कर लेते हैं। पपीता हमारा नरम हो गया है पहले से। इसको मिक्स करते हैं। दोबारा भी मैं मिक्स करने के बाद फिर से मैं इसे ढक्कन लगाकर छोड़ दे रही हूँ। यहाँ फ्लेम मैंने स्लो कर दिया था पाँच मिनट के लिए। टोटल मैंने आठ मिनट पका लिया इसको, मतलब भून लिया है। अब ये देखिए नीचे से हल्का गोल्डन कलर आने लगा है इसमें, यानी कि हमारा पपीता अच्छे से भुन चुका है। इसको मिक्स कर लेते हैं।
पपीता अच्छे से भुन चुका है। अब यहाँ पर हम डालेंगे 500 ग्राम दूध। यहाँ मैंने एक लीटर दूध का मलाई भी डाल दिया है। मैंने मलाई के साथ दूध डाला है। अब इसको हाई फ्लेम पे ही पकाते हैं थोड़ा। इसको मिक्स कर लेते हैं दूध और मलाई को। ये देखिए, हमारा मलाई भी गल गया है और दूध भी गर्म होने लगा है। यहाँ पर हम ड्राई फ्रूट्स डाल देते हैं। मैंने यहाँ काजू बादाम डाल दिया है। आप मनचाहा मतलब ड्राई फ्रूट्स डाल डाल सकते हैं। आप अगर चाहते हैं तो ड्राई फ्रूट्स को भून कर भी पहले स्टार्ट में ले सकते हैं। घी में भून कर निकाल लीजिए, इसके बाद इसमें डाल दीजिए। इसे अब ढक्कन लगाकर छोड़ देना है ताकि हमारा दूध अच्छे से पके और पपीते में मत, दूध में भी उबाल आने लगा है। अब इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। अब ये दूध के साथ ना हमारा पपीता धीरे धीरे पकेगा और बहुत ही जैसे जैसे पकेगा हमारा पपीता वैसे सॉफ्ट होता जाएगा और और मतलब मस्त फ्लेवर भी आने वाला है। यहाँ भी ढक दिया मैंने तकरीबन स्लो फ्लेम पर पंद्रह से बीस मिनट के लिए। पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं। ये देखिए, पंद्रह से बीस मिनट के बाद ये हमारे हाय दैया, ये क्या हो गया? उनकी गली में मेरा दिल खो गया और मेरा दूध भी फट गया। अब इसमें थोड़ा चीनी डाल देते हैं। अब चीनी डालने से दूध फटा है तो ठीक तो होगा नहीं, लेकिन ये हलवा अस्सी परसेंट पक चुका है तो मैंने चीनी भी इसमें डाल दिया है, इसको मिक्स कर लेते हैं। अब क्या करूँ, दूध फट गया तो स्लो फ्लेम पर मैंने इसे छोड़ दिया पकने के लिए ताकि हमारा चीनी गल जाए अच्छे से। पाँच मिनट मैंने छोड़ दिया था। ये देखिए कितना अच्छा सा लग रहा है ना, हलवा बनकर हमारा लगभग तैयार हो चुका है। ये देखिए इसकी नमी भी ख़त्म हो चुकी है। अब यहाँ पर थोड़ा सा हम डाल देंगे फूड कलर। बहुत मामूली सा फूड कलर मैंने इस्तेमाल किया, आप चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं। और ये देखिए इस तरह से फूड कलर डालने के बाद इसका कलर ही चेंज हो गया हलवा का। मेरा हलवा फट गया था, मतलब दूध फट गया था, इसलिए मैं थोड़ा सा फूड कलर डाल दी हूँ। लेकिन खाने में आपका कोई मतलब थोड़ा बहुत तो चेंजिंग आएंगी ही। और इस तरह से देखिए मेरा पपीते का हलवा बनकर तैयार हो चुका है। इसकी मैं प्लेटिंग करके दिखाती हूँ। अगर ये दूध फटा नहीं होता ना तो न, बहुत टेस्टी हलवा बनता। ये भी फ़िलहाल टेस्टी ही बना है, मगर उसके जोड़ का तोड़ नहीं बना है। तो सावधानी पूर्वक बनाइए, दूध फटे ना। और इस तरह से अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।